ये है Bolte Panne और आप सुन रहे हैं aajkeakhbar, ताकि आप जान पाएं स्याही से रंगे पन्नों में छपी खबरों का सच।
आज तारीख है 11 अक्टूबर। aajkeakhbar के इस पॉडकास्ट में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं शिवांगी और शुरू कर रहे हैं आज का सफर। समाचार पोर्टल न्यूज क्लिक पर हुई यूएपीए की कार्रवाई की चर्चाएं अभी थमी नहीं हैं और दिल्ली पुलिस ने अब एक प्रतिष्ठित लेखिका पर एक पुराने भाषण के मामले में मुकदमा दर्ज कर दिया है। 13 साल पहले यानी साल 2010 में दिए एक सार्वजनिक भाषण को भड़काऊ बताते हुए दिल्ली पुलिस ने लेखिका अरुंधति रॉय समेत दो के खिलाफ केस दर्ज किया है। इस खबर को अंग्रेजी अखबार द हिंदू ने फ्रंट पेज की लीड खबर बनाया है। ये खबर जनसत्ता, indianexpress, अमर उजाला व अन्य प्रमुख अखबारों में भी पहले पन्ने पर है। लेखिका व एक्टिविस्ट अरुंधति रॉय व कश्मीरी केंद्रीय यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर रहे शेख शौकत हुसैन के खिलाफ यह मामला नई दिल्ली के एक अदालत के आदेश पर दर्ज हुआ, जिसके लिए दिल्ली के उपराज्यपाल वी के सक्सेना ने मंजूरी दी है। बुकर पुरस्कार विजेता लेखिका के खिलाफ सीआरपीसी की धारा एक सौ छियानवे एक के तहत मुकदमा दर्ज किया गया है। धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुंचाने, राज्य के खिलाफ युद्ध छेड़ने व दूसरों के बीच शत्रुता फैलाने से जुड़ी इस धारा में कार्यवाही के लिए राज्य सरकार की मंजूरी का प्रावधान है। जिस भाषण को लेकर 13 साल के बाद यह कार्रवाई की गई है, उसे राजनीतिक बंदियों की रिहाई से जुड़े एक कार्यक्रम के दौरान अरुंधति ने दिया था। यह कार्यक्रम कश्मीरी कार्यकर्ता की ओर से आयोजित करवाया गया था। नई दिल्ली में 21 अक्टूबर साल 2010 को हुए इस कार्यक्रम का नाम था आजादी the only way. The Hindu अखबार ने अपनी खबर में राजनिवास के एक सूत्र के हवाले से लिखा है कि दोनों के खिलाफ इनिशियली जो मामला दर्ज हुआ था उसमें राजद्रोह और यूएपीए की धाराएं भी शामिल थीं, लेकिन एलजी ने इन दोनों धाराओं के लिए मंजूरी नहीं दी, जिसके बाद यह मामला एक सौ छियानवे एक के तहत दर्ज किया गया है। अखबार ने यह भी लिखा कि उन्होंने लेखिका से इस पर प्रतिक्रिया मांगी, लेकिन अभी तक इस मामले में उनका कोई जवाब नहीं आया है। दूसरी ओर समाचार पोर्टल न्यूज क्लिक के प्रधान संपादक व एचआर हेड को 10 दिनों की न्यायिक हिरासत में भेज दिया गया है। इस पोर्टल के खिलाफ चीनी एजेंडा चलाने के आरोप में यूएपीए के तहत मुकदमा दर्ज हुआ है। दिल्ली से ही एक और खबर आप नेता व सांसद संजय सिंह की ईडी हिरासत को 13 अक्टूबर तक के लिए बढ़ाए जाने से जुड़ी है। ईडी ने अदालत में कहा था कि संजय जांच में सहयोग नहीं कर रहे हैं। आरोप को सांसद संजय सिंह ने खारिज किया है।
बात आम आदमी पार्टी की करें तो इनकी मुश्किलें बढ़ती जा रही हैं। मंगलवार को विधायक अमानतुल्लाह खान के आवास पर भी ईडी ने छापामारी की। इस पर पार्टी की ओर से कहा गया है कि धन शोधन मामले की छापामारी गलत है, क्योंकि पिछले साल ही उन्हें इस मामले में जमानत मिल चुकी है। अब बात कर रहे हैं महिला की राजनीति में स्थिति की। महिला और विशेषकर निचली जाति से आने वाली महिलाओं की राजनीति में दयनीय स्थिति को दर्शाती एक खबर पुडुचेरी से है। पुडुचेरी की इकलौती महिला विधायक और कैबिनेट मंत्री एस चंद्रा प्रियंका ने मंत्री पद से इस्तीफा देते हुए जातिवाद और लैंगिक पूर्वाग्रह व धन बल की राजनीति का आरोप लगाया है। प्रियंका का कहना है कि दलित समाज से होने के चलते उन्हें राजनीति में बहुत ही निचले दर्जे का समझा जा रहा है, जिसके बाद उन्होंने सरकार से इस्तीफा दे दिया। पुडुचेरी में एआईएनआरसी और भाजपा गठबंधन की सरकार है। साथ ही हैरानी की बात यह है कि सीएम ने इस्तीफा भी कबूल कर लिया है। जहां प्रधानमंत्री मोदी महिलाओं को आगे बढ़ाने की बात करते आए हैं, उनके गठबंधन की सरकार में इकलौती महिला कैबिनेट मंत्री का हाल पार्टी की विचारधारा पर सवाल खड़े करता है। यह महत्वपूर्ण खबर द हिंदू अखबार ने पहले पन्ने पर दी है। इसके अलावा केंद्र सरकार ने पिछले साल जुलाई से लेकर इस साल जून तक देश में बेरोजगारी की स्थिति से जुड़े आंकड़े जारी किए हैं। जनसत्ता ने पहले पन्ने पर लिखा है कि आंकड़ों से पता चलता है कि देश में 15 साल और उससे ज्यादा आयु वाले लोगों की बेरोजगारी दर 6 साल में निचले स्तर पर है। एनएसएसओ के आंकड़ों के मुताबिक इस साल सामान्य स्थिति में बेरोजगारी दर तीन दशमलव दो फीसदी हो गई है, जो कि पिछले साल चार दशमलव एक प्रतिशत थी। 2017-18 में ये दर 6% थी, यानी 2017-18 से जब कंपेयर कर रहे हैं 2023-24 को, तो ये दर घटकर तीन दशमलव दो फीसदी रह गई है। दूसरी ओर अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष आईएमएफ ने भारत की 2023-24 की जीडीपी की वृद्धि दर जुलाई में 6.1% बताई थी, जो कि मामूली रूप से बढ़ाकर 6.3% कर दी गई है। जुलाई की दर की तुलना भारतीय रिजर्व बैंक के अनुमान से करें तो आरबीआई ने जीडीपी वृद्धि की रफ्तार 6.5 आंकी थी, यानी घरेलू अनुमान के मुकाबले अंतर्राष्ट्रीय संस्था का जो भारत की वृद्धि का अनुमान है वो कम है। भारत की वृद्धि का अनुमान अंतर्राष्ट्रीय संस्था के अनुसार 6.3 है। इसी खबर को दैनिक हिंदुस्तान अखबार ने भारत चीन की तुलना करते हुए लगाया है। हेडिंग है, चीन से ज्यादा रहेगी भारत की विकास दर। अखबार ने बताया है कि आईएमएफ ने चीन की वृद्धि के अनुमान को 2023 के लिए दशमलव दो प्रतिशत, दो के लिए दशमलव तीन प्रतिशत घटाकर पांच प्रतिशत और चार दशमलव दो प्रतिशत कर दिया है। आज सुप्रीम कोर्ट के प्रधान न्यायाधीश डी वाई चंद्रचूड़ की एक टिप्पणी को जनसत्ता ने पहले पेज पर प्राथमिकता से लगाया है। हेडिंग है, हर स्थानीय मुद्दे से निपटने के लिए नहीं है सुप्रीम कोर्ट। एक याचिका को खारिज करते हुए उन्होंने कहा कि ऐसे हजारों मुद्दे हो सकते हैं जिन पर ध्यान देने की जरूरत हो, लेकिन शीर्ष अदालत हर मामले पर नजर रखकर हाई कोर्ट को निष्क्रिय नहीं कर सकती। अगर हाई कोर्ट कोई बड़ी गलती करते हैं तो हम उन्हें सुधारने के लिए यहाँ बैठे हैं। इसी संस्थान के अंग्रेजी अखबार द indianexpress ने इस खबर को विस्तार से अंदर के पेज पर लगाया है। अब बात करें आगामी चुनावों की तो मध्य प्रदेश में एक प्रचार के दौरान अब बात करें आगामी चुनावों की तो राहुल गांधी के एक बयान को अखबारों ने प्रमुखता से लगाया है, जिसमें राहुल ने कहा है कि जातीय जनगणना देश का एक्सरे है जो देश में ओबीसी, दलित, आदिवासियों की दशा को उजागर करेगा जो कि घायल हैं। वे बोले कि जातिगत जनगणना कराने के लिए केंद्र सरकार को मजबूर किया जाएगा। चुनावी बॉन्ड से जुड़ी एक और अहम खबर है जो ज्यादातर अखबारों में पहले पेज पर है। द हिंदू ने पेज वन पर इस खबर को एंकर बनाया है। द टाइम्स ऑफ इंडिया ने इसी खबर को अपने फ्रंट पेज की सेकंड लीड बनाया है। खबर है कि आगामी इकतीस अक्टूबर से सुप्रीम कोर्ट इस मामले की सुनवाई करेगा। अगले साल होने वाले लोकसभा चुनाव से पहले इलेक्टोरल बॉन्ड की वैधता से जुड़ी याचिका सुनने के लिए उच्चतम अदालत राजी हो गई है। वह दो मामलों पर सुनवाई करेगी। पहला, राजनीतिक दलों को गुप्त रूप से चंदा देने से नागरिकों के सूचना के अधिकार का उल्लंघन होता है। दूसरा यह है कि राजनीतिक दलों के फंडिंग सोर्स की जानकारी सामने न आने से भ्रष्टाचार को बढ़ावा मिलता है। टाइम्स ऑफ इंडिया और अमर उजाला ने अपने पहले पन्ने पर एशियाड खेलों में स्वर्ण जीतने वाले खिलाड़ियों से मिलते प्रधानमंत्री मोदी की तस्वीर लगाई है। एशियाड खेलों में अब तक का सबसे अच्छा प्रदर्शन करने के बाद स्वदेश लौटे दल से पीएम ने मुलाकात करके उनका उत्साहवर्धन किया। कल इजराइल के प्रधानमंत्री नेतन्याहू ने प्रधानमंत्री मोदी को फोन कर कर वहां के हालात के बारे में जानकारी दी है। इस पर मोदी ने कहा है कि इस मुश्किल घड़ी में भारत इजराइल के साथ मजबूती से खड़ा है। इस खबर को द indianexpress, दैनिक जागरण और अमर उजाला ने पेज वन की लीड स्टोरी बनाया है। indianexpress ने लिखा कि मोदी के बयान को इजराइल की कार्रवाई के पूर्ण समर्थन के तौर पर देखा जा रहा है, क्योंकि अब तक आए किसी भी बयान में philistine के बारे में भारत की ओर से कुछ भी नहीं कहा गया है। अखबार ने एक विश्लेषणात्मक खबर में कहा है कि हमास हमले को लेकर अब तक कुछ भी स्पष्ट रूप से नहीं कहे जाने को लेकर विदेश मंत्रालय के रुख पर पश्चिम एशियाई समूह के राजनयिकों के बीच में चिंता है। तीन अरब देशों के डिप्लोमेट ने भारत से कहा है कि वे इस मामले पर भारत की ज्यादा संतुलित प्रतिक्रिया की अपेक्षा कर रहे थे। और बात इसराइल और हमास के बीच चल रहे युद्ध की हो रही है तो चौथे दिन का हाल क्या रहा, इसको दैनिक हिंदुस्तान ने विस्तार से लिखते हुए प्रमुख खबर बनाया है। हेडिंग है इजरायली सेना का गाजा सीमा पर पूर्ण नियंत्रण। इसके अलावा इसराइल ने हमास का साथ दे रहे Lebanon में Hezbollah के दो चेक पोस्ट उड़ा दिए हैं। अखबार ने यह भी लिखा है कि हमास के एक कमांडर ने कहा कि इसराइल पर उनकी ओर से किए गए हमले में ईरान और Hezbollah का कोई हाथ नहीं है। इस मामले में कल ब्रिटेन के प्रधानमंत्री ने अमेरिका, फ्रांस, इटली, जर्मनी से वार्ता के बाद पाँच राष्ट्रों का एक साझा बयान जारी करके इसराइल को अपना समर्थन जताया है। इसके अलावा इसराइल और मिस्र से सीमा साझा करने वाले गाजा में बिगड़े हालात के बीच मिस्र ने दो टन से ज्यादा चिकित्सा सामग्री गाजा भेजी है। अब तक हुए युद्ध में दोनों पक्षों के 1830 लोगों की जान जा चुकी है। indianexpress की एक और खबर खास है जिसमें संकेत मिल रहा है कि सब कुछ ठीक रहा तो साल 2036 में ओलंपिक की मेजबानी का सुनहरा मौका भारत को मिल सकता है। इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के अध्यक्ष थॉमस बैक ने कहा है कि उन्होंने इस बात को नोट किया है कि ओलंपिक की मेजबानी में भारत गहरी दिलचस्पी ले रहा है। उन्होंने यह भी कहा कि अभी इसके लिए कोई आधिकारिक प्रक्रिया शुरू नहीं हुई है, लेकिन इसके होने की गहरी संभावनाएँ हैं। उन्होंने अपने बयान में सीरियस कंसिडरेशन शब्द का इस्तेमाल किया है। थॉमस ने यह भी कहा कि साल 2027 में होने वाले ओलंपिक में क्रिकेट के 2020 प्रारूप को भी शामिल किया जाएगा। साथियों, आपको ये भी बता दें कि इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी का एक सेशन अगले सप्ताह मुंबई में होने जा रहा है। तो ये थी 11 अक्टूबर के अखबारों की प्रमुख खबरें। उम्मीद है कि आपको ये एपिसोड पसंद आया होगा। बने रहिए हमारे साथ। नमस्कार।